नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। नाड़ी दोष के बारे में आज हम चर्चा करेंगे जब, और बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में बताऊंगा मैं कि कब अप्रूवल मिल जाता है आपको, यानी आपकी कुंडली के अंदर नाड़ी दोष तो है पर उससे कोई घबराने वाली बात नहीं है, और अगर किसी प्रकार नाड़ी दोष आ गया तो क्या आपको उपाय करने चाहिए। हालांकि इसके बारे में मैंने वीडियो बना रखी है, पर बहुत लोगों ने कहा कि शास्त्री जी और थोड़ा डेप्थ में समझाइए, तो सरल तरीके से हम समझते हैं, चलते हैं और आज नाड़ी दोष के बारे में हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, टोटल 36 गुण होते हैं। जब हम गुण मिलान करते हैं, अष्टकूट मिलान करते हैं, तो टोटल 36 गुण होते हैं। तो इसमें से जो वर्ण होता है उसको एक नंबर, वश्य को दो नंबर मिलते हैं, तारा को मिलते हैं तीन नंबर, और जो योनि होती है उसको चार नंबर, ग्रह मैत्री को पांच मिलते हैं, गण को मिलते हैं छह, सात को मिलते हैं, भुकुट को मिलते हैं सात, और नाड़ी दोष को मिलते हैं पूरे आठ। ग्रह मैत्री के अंदर माफ कीजिए अष्टकूट मैत्री, अष्टकूट मिलान या फिर हम कह सकते हैं गुण मिलान के अंदर ग्रह मैत्री, भुकुट दोष और नाड़ी दोष, इन तीनों को सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। इसका मतलब यह है ग्रह मैत्री से आपकी सोच तौर तरीके मिलते हैं, भुकुट दोष से आपस में एक दूसरे के संबंध या कितने लकी रहे इसको दर्शाएगा, नाड़ी दोष से दर्शाता है कि संतान को लेकर कोई चिंता नहीं है या आपकी सेहत को लेकर कोई चिंता तो नहीं है, आयु को लेकर कोई चिंता तो नहीं है, ये हम नाड़ी दोष से पता करेंगे। <coughs> तो इसलिए नाड़ी दोष सबसे महत्वपूर्ण है। इन तीनों में भी नाड़ी दोष सबसे महत्वपूर्ण। और आगे डेप्थ में आपको बताना चाहता हूं, तीन प्रकार की नाड़ी होती है, एक आद, मध्य और अंत्य। जो आद है उसे वायु माना जाता है, मध्य पित्त दर्शाता है और अंत्य में कफ। ये तीन तरह की नाड़ी होती है। जब दोनों एक ही प्रकार की नाड़ी आ जाए, अगर लड़का और लड़की जातक और जातक की एक ही नाड़ी हो तो इसको नाड़ी दोष बोलेंगे। पर कोई घबराने वाली बात नहीं है। अगर नाड़ी दोष उत्पन्न भी हो रहा हो तो उसका अप्रूवल किस स्थिति में मिलेगा, पहले ये समझिए कब अप्रूवल मिल सकता है। सबसे पहले सबसे पहले राशि स्वामी एक, अगर दोनों को नाड़ी दोष आ गया और दोनों के राशि स्वामी एक हो। अब आप जानते हैं जो राशि होती है वो बारह होती है। पहले मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, पांचवें नंबर की सिंह होती है, छठे नंबर की कन्या, सातवें तुला, आठवीं वृश्चिक, नौवीं धनु और दसवीं मकर, ग्यारहवीं कुंभ और बारहवीं मीन। इसमें से अगर आप देखोगे मेष और वृश्चिक के राशि के स्वामी मंगल होते हैं। तो अगर किसी के राशि एक की मेष और एक की मंग, एक की वृश्चिक हुई और नाड़ी दोष आ गया तो कोई घबराने वाली बात नहीं, क्योंकि दोनों के राशि स्वामी मंगल है, तो ये नाड़ी दोष नहीं लगेगा, अप्रूवल हो जाएगा। इसी प्रकार एक की राशि वृषभ है और एक की एक की राशि तुला है, तो दोनों के राशि स्वामी शुक्र होते हैं, तो नाड़ी दोष हुआ और दोनों की ये राशि है, एक की लड़के की वृषभ, लड़के की तुला, या लड़के की वृषभ और लड़के की तुला, तो ये दोनों राशि हैं और नाड़ी दोष आ जाता है तो भी घबराने वाली बात नहीं, उसका अप्रूवल हो जाता है। अब लड़का लड़की में से किसी में भी, किसी की भी एक की मिथुन राशि हुई और एक की कन्या राशि हुई तो मिथुन और कन्या राशि के स्वामी बुध होते हैं, कोई घबराने वाली बात नहीं। इसी प्रकार अगर एक की राशि स्वामी धनु है नौ नंबर की और एक जो बारहवीं नंबर की राशि होती है मीन, लड़का लड़की में से किसी की एक की धनु है और एक की मीन है, और, और क्योंकि दोनों के राशि स्वामी गुरुदेव होते हैं और नाड़ी दोष आ रहा है तो भी घबराने वाली बात नहीं है, इसका अप्रूवल हो जाएगा। इसी प्रकार मकर और कुंभ दोनों के राशि स्वामी शनि होते हैं, अगर वो लड़का लड़की की कुंडली में एक की मक, मकर राशि है और एक की कुंभ राशि है तो भी समाधान हो जाएगा अगर नाड़ी दोष होता है, क्योंकि दोनों के राशि स्वामी एक होते हैं। एक तो ये स्थिति है। दूसरा, दोनों के अगर नक्षत्र भी एक हो, आप जानते हैं एक से लेकर सत्ताईस नक्षत्र होते हैं, उन एक से लेकर सत्ताईस नक्षत्र को मुझे बताने की जरूरत नहीं है। तो किसी के भी अगर दोनों के नक्षत्र स्वामी एक हो जाए तो भी कोई घबराने वाली बात नहीं, आपको डेफिनेटली अप्रूवल हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती। एक ही राशि हो, अगर कोई एक ही राशि हो, क्योंकि उसके भी स्वामी एक ही होंगे, तो लड़के की कर्क राशि है और लड़के के भी कर्क राशि है, या लड़के के भी सिंह राशि है, लड़के के भी सिंह राशि है, या फिर एक से लेके बारह लड़के की तुला राशि है और लड़की की भी तुला राशि है, तो किसी की भी अगर राशि राशि भी एक है तो उसके स्वामी भी एक होंगे, तो भी घबराने वाली बात नहीं है। इन तीनों केस के अंदर आपको अप्रूवल हो जाएगा, नाड़ी दोष नहीं लगेगा। नंबर एक, जैसे कि मैंने बताया मेष और वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल होते हैं, अगर किसी के समय मेष है और दूसरे के भी मेष है तो भी घबराने वाली बात नहीं, क्योंकि दोनों राशि के साथ स्वामी होंगे। और हम कैसी स्थिति करते हैं, अगर लड़के और लड़की की कर्क, वृश्चिक और मीन, मतलब अगर हम देखें कर्क, वृश्चिक और ये जो है जल तत्व राशि होती है, तो भी ऐसे में नाड़ी दोष नहीं लगता, उसका प्रभाव बहुत कम या ना के बराबर देखा जाता है। नाड़ी दोष हो रहा है और किसी भी प्रकार की कंडीशन नहीं मिलती, बट गुण अच्छे मिले हैं, चौबीस गुण या इससे ज्यादा है, और सप्तमेश यानी कुंडली का जो लगन कुंडली का जो सप्तम भाव है वो भाव बहुत अच्छा है और सप्तमेश की स्थिति बहुत अच्छी है, और लड़की की कुंडली के अंदर गुरु की स्थिति बहुत अच्छी है, और लड़के के कुंडली के अंदर शुक्र की बहुत अच्छी स्थिति है, और नाड़ी दोष हो रहा है, इन तीनों में से कोई एक कंडीशन नहीं मिलती तो भी कोई घबराने वाली बात नहीं है, फिर भी आपको नाड़ी दोष नहीं लगेगा, किसी प्रकार की कोई घबराने वाली बात नहीं होती। तो ये जो पांच कंडीशन है ये आप देख लीजिए, अगर ये बन रही हो तो कोई घबराने वाली बात नहीं है, नाड़ी दोष आपको नहीं लगेगा। हाँ, पर किसी प्रकार की कोई कंडीशन नहीं बन रही है, नाड़ी दोष उत्पन्न हो रहा है, अप्रूवल भी नहीं हो रहा है और गुण भी कम है, तो ऐसी स्थिति में डेफिनेटली आपको क्या करना चाहिए, महामृत्युंजय के सवा लाख जाप करवाने चाहिए।
विवाह के दौरान ये जरूरी है। हालांकि मैं उस स्थिति में ये बोलूँगा कि विवाह के लिए ठीक नहीं है, बट आपको उपाय के तौर पे ये जरूरी है कि आपको महामृत्युंजय के सवा लाख जाप कराए जाए। तो दोस्तों बहुत सरल तरीके से कम शब्दों में मैंने आपको बताया। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।